दोस्तों ssc gd constable 2023 से रिलेटेड आज की वीडियो आप सभी कैंडिडेट्स के लिए काफ़ी यूजफुल रहने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर बात करेंगे और ये चारों पॉइंट्स आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं। आपके सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। सो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखना। सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे रिजल्ट डेट के ऊपर। बहुत सारे बच्चों के डाउट्स आ रहे हैं कि सर जो रिजल्ट है वो कब आउट किया जाएगा, कब पब्लिश किया जाएगा। हालांकि रिजल्ट को लेकर मार्केट गर्म है, रोज आपको नई नई डेट्स यहाँ पर बताई जाती हैं, बट इन्हीं के बीच में अगर मैं आपको एक डेट बताऊं कि आपका जो रिजल्ट है वो कब से कब तक आउट किया जा सकता है, तो हमारे पास जो खबर आई है उनके अनुसार आपका जो रिजल्ट है वो 25 मार्च से लेकर 7 अप्रैल के बीच में कभी भी आउट किया जा सकता है। हालांकि ये भी खबरें आ रही हैं कि जो आपका रिजल्ट है वो एक या दो दिन पहले भी आउट किया जा सकता है, मतलब कि 22, 23, 24 को भी आ सकता है। बट बड़ी संभावना यही है कि आपका जो रिजल्ट है वो आपको 25 मार्च से 7 अप्रैल के बीच में देखने को मिलेगा। इसी के बीच में बहुत सारे बच्चे हमसे सवाल कर रहे थे कि सर क्या 16 या 17 तारीख को भी रिजल्ट आउट हो सकता है। तो जहां तक हमने पता किया है 16 और 17 तारीख का हमारे पास कोई भी खबर नहीं है, कोई भी जो, अ, अंदर से खबर निकल कर नहीं आ रही है कि 16 या 17 तारीख को आपका रिजल्ट आ सकता है। हाँ, ये जरूर आ रहा है कि आपका जो रिजल्ट है वो 25 से लेकर 7 अप्रैल के बीच में आपको देखने को मिल सकता है, या फिर एक दो दिन पहले भी एसएससी उसको आउट कर सकती है। हालांकि आप सभी लोगों को पता है कि ऐसे ही खबर मैंने आपको आपकी जो आंसर की आई थी उसकी भी दी थी कि 18 तारीख को आपकी जो आंसर की है वो आउट कर दी जाएगी और 18 तारीख को ही आपकी जो आंसर की है वो आपको देखने को मिली थी। सेम यही खबर हमारे पास निकल कर आ रही है कि आपकी जो, अ, रिजल्ट है वो 25 से 7 के बीच में एसएससी कभी भी पब्लिश कर सकता है। इसके अलावा एसएससी तो भाई एसएससी है, अगर एसएससी जिस हिसाब से काम कर रहा है और अगर वो पहले रिजल्ट निकाल देती है बिना किसी खबर के भी, तो भी यहाँ पर कोई आश्चर्य वाली बात नहीं होगी, क्योंकि एसएससी आजकल बहुत बड़े मिशन मोड के अंदर काम कर रहा है, बहुत फास्ट यहाँ पर काम कर रहा है। लेकिन जो खबर आ रही है वो यही है कि आपका जो रिजल्ट है वो 25 तारीख से लेकर 7 तारीख के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करते हैं फिजिकल डेट के ऊपर, तो फिजिकल जो है वो आपकी पूरी पूरी संभावना है कि मई महीने के अंदर आपका स्टार्ट करवा दिया जाए और जून तक आपके चलने की संभावना हो, तो पूरी जो गर्मी है उसके अंदर आपके जो, अ, फिजिकल है वो कंडक्ट करवाए जाएंगे। ऐसे में आप सभी लोग जितने भी लोग हैं जिनको अगर लगता है कि भाई मेरा चांस यहाँ पर हो सकता है, cut off को मैं क्लियर कर सकता हूँ और 0.01% भी अगर उसके चांस है तो उसको अपनी फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि जब रिजल्ट आए और उसके बाद अगर वो तैयारी स्टार्ट करे तो उसको टाइम वहाँ पर नहीं मिल पाएगा, क्योंकि अप्रोक्सीमेट 20 से 25 दिन का ही समय आपको मिलेगा और इतने शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के अंदर आप एक अच्छी तैयारी सिलेक्शन वाली नहीं कर पाएंगे। सो जिसको भी लगता है कि हाँ मुझे अपनी तैयारी करनी चाहिए क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं विश्वास है कि मेरी कट ऑफ जो है वो यहाँ पर क्लियर हो जाएगी, सो आपको ये रिस्क जो है कि लेना कि भाई मैं रिजल्ट के बाद तैयारी करूँगा, इसको छोड़ देना चाहिए और अपने फिजिकल की तैयारी में आज से अभी से ही जुट जाना चाहिए आपको, ठीक है, क्योंकि आगे आपको टाइम नहीं मिलेगा। और जिन भी बच्चों को ये लगता है कि भाई हाँ मेरे को मेरे चांस अभी 50-50 हैं, उनको भी यहाँ पर तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि कुछ नहीं पता कि 50-50 के अंदर उनका सिलेक्शन में नाम आ जाए और बाद में वो रह जाए, ठीक है। सो जिनको भी लगता है कि हाँ हमारा चांस यहाँ पर बन सकता है इस बार, वो अपने फिजिकल की तैयारी अच्छे से करें, क्योंकि टाइम आपके पास अब अप्रोक्सीमेट मानकर चलते हैं तो डेढ़ महीने के करीबी टाइम या फिर उससे भी कम टाइम जो है आपके पास यहाँ पर रह गया, तो फिजिकल की तैयारी आप सभी करना है। इसके बाद अगर हम बात करें नॉर्मलाइजेशन के ऊपर, बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं सर नॉर्मलाइजेशन के बारे में बताओ, मेरी शिफ्ट में मुझे कितना नॉर्मलाइजेशन मिले, नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा मिलेगा। तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ कि नॉर्मलाइजेशन को आपको एनालिसिस करना उस चीज़ का और उसके ऊपर एक कंक्लूजन निकालना कि किस शिफ्ट को कितना मिलेगा, बहुत ज़्यादा टफ काम है, क्योंकि जितने भी कैंडिडेट हैं उनको अपनी शिफ्ट हार्ड लगेगी या मॉडरेट लगेगी। कोई बच्चा ये नहीं कहेगा कि सर मेरी जो शिफ्ट है वो ईजी थी और मेरे नंबर कटने चाहिए। सबको कहेगा कि भाई मेरी शिफ्ट मॉडरेट है और मेरी शिफ्ट जो है वो डिफिकल्ट यहाँ पर है। लेकिन फिर भी अगर एक एवरेज बेस के ऊपर हम बात करें तो यहाँ पर एक आइडिया हम लगा सकते हैं कि आपका नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा कितना क्या कुछ मिलेगा। हालाँकि कुछ शिफ्ट्स को मैंने जो फाइनल कट ऑफ बनाई थी उसके अंदर बता दिया था कि नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा कितना मिलेगा, वो वीडियो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और बाकी जितने भी शिफ्ट्स के अंदर आपका पेपर हुआ था, जितनी भी डेट्स में हुआ था, उन सब का एक नॉर्मलाइजेशन का आइडिया लेकर एक वीडियो आपको कल या परसों में प्रोवाइड करवा दूँगा, जिसके अंदर आपको मैं एक ब्रीफ आइडिया दे दूँगा कि आपको आठ नंबर का फायदा मिलेगा, दस का मिलेगा या नौ नंबर का मिलेगा। और उस आइडिया के बेस पर आप आइडिया लगा सकते हैं कि हाँ इतना नंबर मेरे बढ़ यहाँ पर सकते हैं। जैसे कि मान लो मैंने आठ नंबर आपको बताए तो आप आइडिया लगा लेना छः नंबर भी आपके हो सकते हैं, सात भी या फिर नौ नंबर भी आपके हो सकते हैं, लेकिन उससे आसपास ही आपके नंबर जो हैं वो वहाँ पर नॉर्मलाइजेशन के रहेंगे। सो कल या परसों आपको वो वीडियो वहाँ पर मिल जाएगी। इसके साथ ही बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछ रहे हैं सर नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला हमें एक बार बताओ आप ही, हमें समझ में नहीं आ रहा, हमें आ, किसी ने बताया है कि ये फॉर्मूला आप देखो। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला यहाँ पर सीखना और उस चीज़ को समझना बिल्कुल ही एक तरह से वाहियात टाइम वेस्टेज वाली चीज़ है, क्योंकि उसके अंदर जब आप नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मल फॉर्मूला लगाते हो तो जिस शिफ्ट में आपका पेपर था उसमें आपके पर जिस शिफ्ट के अंदर हाईएस्ट मार्क्स कितने गए हैं, लोवेस्ट मार्क्स कितने गए हैं और एवरेज अटेम्प्ट्स क्या हैं, इन तीनों का होना बहुत ज़रूरी है। उसके बिना आपका नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला काम नहीं करता है। और ये तीनों चीज़ें अगर आपको नहीं पता है तो आप कितने ही फॉर्मूले में टाइम वेस्ट कर लो, आप नॉर्मलाइजेशन निकाल ही नहीं पाओगे, ठीक है। सो इस चीज़ के लिए आप कब निकाल पाओगे, जब आपके पास बहुत सारे, जैसे हमारे पास आए हुए हैं कम से कम दो ढाई हज़ार गूगल फॉर्म्स आए हुए हैं जो पीछे हमने सर्वे करवाया था, और बहुत सारे कम्युनिटी पे या उनके जो कमेंट्स में हमारे पास मार्क्स आ रहे हैं उनके बेस पर हम ये चीज़ आइडिया लगा सकते हैं कि आपके पास क्या कुछ नॉर्मलाइजेशन रह सकता है। बट आप अपने लेवल पर ये फॉर्मूले के बेस पर आइडिया नहीं लगा सकते कि आपके नंबर कितने रहने वाले हैं। तो इसके अंदर टाइम वेस्ट करने से अच्छा है अगर आपका कोई एग्जाम आ रहा है तो वहां पर आप मैथ के चार सवाल सॉल्व करो जिससे कि आपको एग्जाम में उसका फायदा मिल सके। फॉर्मूले के ऊपर टाइम वेस्ट है टोटली मेरी तरफ से, मत लगाओ उसके ऊपर टाइम, ठीक है। बाकी जो भी होगा वो वीडियो में मैं आपको आइडिया दे दूंगा, आइडिया आपको लग जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके मार्क्स यहाँ पर कम रह गए हैं, जिनको लगता है कि वो cut off भी क्लियर नहीं कर पाएंगे, लेकिन वो 50-50 की नाव में बैठे हैं कि अब हम क्या करें, फिजिकल की तैयारी करें ना करें, वेट करें या ना करें। सो देखो यहाँ पर मैं बता देता हूँ, ऐसे जितने भी कैंडिडेट्स हैं जिनके मार्क्स यहाँ पर कम रह गए हैं और जिनको लगता है कि भाई वो cut off को नहीं फोड़ पाएंगे, नहीं हिला पाएंगे, उनको बिल्कुल 0.01% भी अपना टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आज से ही अपनी किताब उठा लो, आज से अपना कॉपी पेन नोट्स उठा लो और 2024 के अंदर फरवरी मार्च के अंदर नई वैकेंसी आ रही है, चालीस हज़ार प्लस वैकेंसी आपकी आएंगी, उनकी तैयारी में जुट जाओ। एक साल है आपके लिए, एक साल के अंदर ऐसी तैयारी कर लो कि आप जब पेपर में बैठो तो 160 में से 140 नंबर आप लेके आओ। उस समय में आपको ये ना मन में अपना रखना पड़े कि काश एक सवाल और कर लेता, दो सवाल और कर लेता तो मेरा नंबर आ जाता। नए पैटर्न को समझो, नए पैटर्न के साथ अपने आप की प्रैक्टिस करो और तैयारी को बेहतरीन तरीके पे लेके जाओ। मैथ्स इंग्लिश जो भी है आपकी रीजनिंग जो है, मैथ रीजनिंग, उसको आप बेहतरीन तरीके से तैयार करो कि उसमें आपका एक भी नंबर ना कटे। साथ में जीके जीएस की भी आप तैयारी करते रहो। तो जिन भी बच्चों को डाउट है कि भाई मेरा नंबर नहीं आ पाएगा, मेरा दिल कह रहा है, वो अपना टाइम वेस्ट बिल्कुल मत करो। मैं नहीं सजेस्ट करूंगा आपको कि आप अपना टाइम वेस्ट करो यहाँ पर, क्योंकि आप टाइम वेस्ट करोगे रिजल्ट में नाम नहीं आएगा, उसके बाद दो महीने आप गम के सागर में डूब जाओगे, फिर गम के सागर में उठोगे, फिर भाई बहुत लंबा प्रोसेस हो जाएगा। आप अभी से अपने दिल को समझा लो, भाई हाँ मुझे पता है मेरा नंबर नहीं आएगा, मुझे तैयारी करनी है, मेहनत करनी है। कंपटीशन दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, cut off दिन पर दिन आसमान छूती जा रही है, तो अपनी तैयारी में जुट जाओ। आपको मेरा यही सजेशन है, आने वाली वैकेंसी की आप तैयारी करो या कोई और फॉर्म आपको भरना है उसकी तैयारी आप करो, ठीक है। इस पे टाइम वेस्ट आप मत करना। अगर आपको लगता है आपका सिलेक्शन नहीं होगा तो, ये मैं नहीं कह रहा हूं कि आप तैयारी मत करो, अगर आपको लगता है आपका सिलेक्शन नहीं होगा तो आप ये काम करो, अपनी अगले पेपर की तैयारी करो या जीडी की नई वैकेंसी की तैयारी करो, ठीक है। बाकी टाइम वेस्ट करने की कोई ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। और जिन भी बच्चों को लगता है कि मेरा हो जाएगा वो अपने फिजिकल की तैयारी करो, अपने आप को मेडिकली फिट यहाँ पर रखो, बस इतना सा काम आपको करना है। तो अब आपके सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। वीडियो आपको यहाँ पर मिली जाएगी एक या दो दिन के अंदर, कल या परसों मैं कोशिश करूंगा प्रोवाइड करवाने की। इसके अलावा और कोई अगर आपका डाउट है तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर मुझसे पूछ लेना। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, नमस्कार।